दोस्तों, अगर कोई आप पर इल्जाम लगाएगा तो आप क्या करेंगे? आप डिफेंस करेंगे और उस डिफेंस करने के लिए आपको कुछ शब्द बोलने पड़ेंगे, कुछ सेंटेंसेस बोलने पड़ेंगे। अगर आपको किसी की तारीफ करनी होगी तो आप क्या करेंगे? आपको कुछ वर्ड्स बोलने होंगे, कुछ सेंटेंसेस बोलने होंगे। और अगर आपको अपना गुस्सा प्रकट करना हो तो आप क्या करेंगे? तो भी आप कुछ वर्ड्स बोलेंगे, कुछ सेंटेंसेस बोलेंगे। यही रीत है, यही तरीका है। लेकिन सवाल यह है कि अगर आपको english में बोलना हो तो आप क्या करेंगे? वही जवाब है कि जो आप हिंदी में करते हैं। हिंदी आपको आती है, english आप सीख रहे हैं, लेकिन ये उतना मुश्किल नहीं है। बोलना मुश्किल नहीं है, लेकिन ये फाइंड आउट करना मुश्किल है कि भाई इस तरह के सेंटेंसेस हम लाएं कहां से कि गुस्से को व्यक्त करने के लिए, अपने एंगर को शो करने के लिए हम लिस्ट ऑफ सेंटेंसेस कहां से लाएं, हम किसी की प्रेज, उसकी तारीफ करने के लिए सेंटेंसेस कहां से लाएं, हमें अपना डिफेंस करना हो तो हम सेंटेंस कहां से लाएं। आपने थंबनेल पर देखा होगा दुनिया की सारी किताबें फेल, ये आपको कहीं नहीं मिलेगा जो मैं आपको आज देने जा रहा हूं, क्योंकि इंडिया में आपको आज ये पहली बार इस तरह की डिफरेंट क्लास english प्रैक्टिस की आप देख रहे हैं। ये डीपीए है। एक्चुअली ये three to five lines approach है। Three to five lines approach ये एक्चुअली अंग्रेजी में तीन से पांच लाइन कम से कम बोलने की प्रैक्टिस है और इसके लिए मैंने यहां पर आपको प्रैक्टिस का पहला लेसन आपको पकड़ाया है, उसकी झलक दिखा रहा हूं, जिसका नाम डीपीए है। यहां हम डिफेंस के कुछ सेंटेंसेस सीखेंगे, प्रेज के कुछ सेंटेंसेस और एंगर के। और ये इस तरह के सेंटेंसेस नहीं जो आप वो डेली यूजिंग सेंटेंसेस की बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पे देखते हैं कि भाई आ, एक लाइन लिखा है फिर उसकी english लिखी है और वो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप उसको यूज़ करते हैं और जिसके थंबनेल पे लिखा होता है इन पचास सेंटेंसेस को रट लो और अंग्रेजी बोलना शुरू कर दोगे। ना ना ना, ये वैसी वाली क्लास नहीं है। ये क्लास किस तरह की है वो दिखाता हूं मैं आपको एक झलक। यहां पे आपको अगर ये छोटा लग रहा है इसका फॉन्ट तो टेंशन मत लो आप, टेलीग्राम पे ये आपको फ्री में मिल जाएगा, या आप अगर डाउनलोड करेंगे Lingow ऐप को तो वहां पर भी आपको ये सेंटेंसेस मिल जाएंगे। देखो सेट नंबर वन है, सेंटेंस कुछ इस तरह का है। मैंने यहां पर इस डिफेंस के लिए अगर आप पे कोई इल्जाम लगाता है तो आप कितने तरीके से उसको मतलब आ, क्या बोलते हैं सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने आप आ, अपने आप को कैसे डिफेंस कर सकते हैं। सेंटेंस आपके सामने, मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि मैंने गलती नहीं की है। कोई तुमसे कह देगा और तुम मान लोगे, क्या तुम्हें अपने दोस्त पर यकीन नहीं है? यह हुआ ग्रुप ऑफ सेंटेंस। अब english में आप कैसे बोलेंगे ये देखें।
यही यही एक चीज है जो मैं आपको अभी थमाने वाला हूं और इसका पूरा सेट है यहां पर। देखें आप, इस तरह के पूरे सेट हैं प्रेज के लिए सेंटेंसेस, यहां पे एंगर को शो करने के लिए सेंटेंसेस। लेकिन क्या कभी आप गुस्सा सिर्फ एक सेंटेंस में करते हैं? नहीं। बंदा जब गुस्सा करता है तो सिलसिलेवार बहुत सारे सेंटेंसेस बोलता चला जाता है। बंदे को अपना डिफेंस करना होता है तो ऐसा थोड़ी ना जो एक सेंटेंस में कोई सेटिस्फाइड हो जाए, संतुष्ट हो जाए, भाई उसको लगातार बोलना पड़ता है। लगातार आप जैसे बोलेंगे आपके सामने वही। मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि मैंने गलती नहीं की है? How can I assure you that I haven't done any mistake या I don't have done any mistake और डन एनीथिंग रॉन्ग। आप जैसे चाहें वैसे बोल सकते हैं, आपको बस बोलना है, इसको जरूरी नहीं है। अब यहां पे जो है एनीथिंग रॉन्ग, मैंने कुछ गलत किया है, अब यहां पर I haven't बोले कोई या I didn't have बोले, कुछ बोले, आप आप बस बोलते चले जाएं। एग्जैक्टली क्या होगा ये ये आपके सामने बोर्ड पे लिखा हुआ है। कोई तुमसे कह देगा और तुम मान लो कि somebody will tell you and you'll you'll believe, ये ये इस तरह से, या फिर and you are going to believe, तुम उसी पे यकीन कर ले रहे हो। आगे है, क्या तुम्हें अपने दोस्त पर यकीन नहीं है? Don't you trust your friend. अब एक साथ आप हिंदी में जैसे बोले आप english में बोल सकते हैं, how can I assure you that I don't have done anything wrong, somebody will tell you and you are going to believe, don't you trust your friend. आप इस तरह से अपना डिफेंस कर सकते हैं english में भी। सेट नंबर टू है, बात सुनो, लिसन, मैं उस टाइप का नहीं हूं, I am not that type of guy. शायद तुम्हें गलत फहमी हुई है, परहैप्स you have misunderstood, और गलत फहमी बहुत सारे रिश्तों को खराब कर देती है, and misunderstanding spoil the lot of relationships. मैं तुम्हें बता रहा हूं क्योंकि तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो। I am telling you because you are my best friend, ठीक है, या तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्तों में से एक हो, you are one of my best friend. आपको जो बोलना है आप वो बोल सकते हैं। अगर एक दो वर्ड आगे पीछे हो रहा है, सटीक नहीं हो रहा है, तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहां पर देखो, अब एक बात बताओ, क्या ये चीजें आपको मार्केट में मिलेंगी? क्या ये चीजें आपको किसी किताब में मिलेंगी? कोई सेट है इस तरह का प्रैक्टिस करने का? नहीं। इंडिया में आपको सिर्फ एक जगह मिलेगा और वो जगह है Lingow, और वो भी Lingow के डायमंड स्पीकिंग कोर्स में पूरा सेट बना हुआ है three to five lines approach का, कि अंग्रेजी में पहले शुरू का जो तीन से पांच सेंटेंस है, ये उन लोगों के लिए जिन्होंने अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया है थोड़ा, या जो प्रैक्टिस कर रहे हैं बोलने की, उनके लिए है। जो एक ट्रैक लेना चाहते हैं, जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं और जिन्हें Partner नहीं मिल रहा, ये उनके लिए है। दुनिया में हर कोई सही नहीं हो सकता, लेकिन सबका अपना एक अधिकार है। Everyone in the world can be right but everyone has a right. जहां तक मेरे अधिकार की बात है, as far as my rights are concerned, तो मुझे इसका इस्तेमाल करने का पूरा हक है। I have every right to use it.
और जो बात मैंने कही है मेरी राय में वो सही है। And what I what I have said is correct in my opinion. मैं आपसे नहीं कहता कि आप इससे सहमत हो जाइए। I don't ask you to agree with it. आपको आजादी है, आप अपनी भी राय रख सकते हैं। You are free to express your opinion. अब देखो यहां पर आप अपनी डेली लाइफ में इस तरह की चीजें बोलते हो या नहीं बोलते हो, ये, ये सेट है उसका पूरा। ऐसा लगता है कि जैसे वो, अ, फूलों को पिरो के माला बनाया जाता है ना, गारलैंड बनाया जाता है, बिल्कुल उसी तरह से ये सेंटेंसेस की माला है जो मैं आपको पहना रहा हूं अभी। अगर आपने इस तरह से प्रैक्टिस की, किसी Partner की जरूरत नहीं है। ये Partner सिस्टम खत्म कर रहा हूं मैं अपने इस कोर्स के जरिए। मैं पहले अपने बारे में क्लैरिफाई कर दूं। Let me clarify about myself first. मैं यहां ये बताने नहीं आया कि कौन सही है, बल्कि मैं ये बताने आया हूं कि सही क्या है। I'm not, I, I have not come here या I'm not here to tell who's right, but I have come here to tell what is ro-, what is right. I'm not here to say who is right, but I'm here to say what is right. ठीक है, अब जैसे बोलो वैसे चलेगा। मतलब बोलने की कोशिश कर रहे हैं ना, थोड़ा एक दो वर्ड आगे पीछे हो, उसको माइंड नहीं करना है। मुझे आर्ग्यूमेंट बिल्कुल पसंद नहीं है। I, I, I don't like argument. Uh, मैं डिस्कशन को पसंद करता हूँ। I like discussions. मुझे लगा कि ये सही है तो मैंने बोला। I thought it was, it, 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 it was right, so I spoke. वैसे भी मेरे अंदर ये क्षमता है कि मैं सच को सच और झूठ को झूठ कह सकता हूं। By the way, I have this ability to call a spade a spade. To call a spade a spade बोलते हैं हक को हक कहना, सच को सच कहना, झूठ को झूठ बोलना। खैर यहाँ पे आप इस तरह से भी कह सकते हैं। Anyway, I have, I have this ability that I can tell truth as truth and lie as lie. वैसे I call a spade a spade आप यूज करें अगर अच्छी english बोलना चाहते हैं तो। आगे, और मेरे ख्याल में ये सही भी है and I think it's right too. अब इसको एक साथ बोलो। Let me clarify about myself first. I have not come here to tell who is right, but I have come here to tell what is right. I don't like arguments at all. I love discussion. I thought it was right, it was right, so I spoke. Anyway, I have this ability to call a spade a spade and I think it is right too. आप चाहते हैं अगर इस तरह की चीजें, ये, ये मोतियों की माला आपको भी मिले, ये सेंटेंसेस की माला आपको भी मिले, आप भी पहनना चाहते हैं तो आप आ जाइए डायमंड स्पीकिंग कोर्स में, इंडिया का नंबर वन स्पीकिंग कोर्स। इतना कंटेंट है इसके अंदर कि अगर आप इसको देखेंगे तो आप कहेंगे सर कम से कम कीमत इसकी दस हजार होनी चाहिए। ऐसे कमेंट से मेरा ऐप भरा रहता है। फोर पॉइंट एट रेटिंग के साथ मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड स्टूडेंट्स इसको सीख रहे हैं और सिर्फ दो सौ निन्यानवे में चार महीने का कोर्स हम प्रोवाइड कर रहे हैं। चार महीने का कोर्स ओनली टू नाइनटी नाइन में। अ, ये आप, आप ज्वाइन करेंगे ना तो आप बोले हर लेवल के स्टूडेंट्स के लिए, बिगिनर्स के लिए, बेसिक वाले के लिए, एडवांस वाले के लिए। प्रैक्टिस में को भी मैंने दो पार्ट में बांट दिया है, basic practice and advance practice.
कोई प्रॉब्लम हो इन नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, बहुत फ्लेक्सिबिलिटी है, कॉल करिए, बात करिए, कोई दिक्कत हो डायरेक्ट परचेज करिए, आपको जैसे करना है। ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा पड़ेगा जो चैनल का नाम है Lingow, वही हमारे ऐप का भी नाम है। अब प्रेस तारीफ की बात करते हैं, दोस्त की तारीफ करते हैं, या तेरे जैसा दोस्त पाना तो नसीब की बात है, ऊपर वाला तेरे जैसा दोस्त सबको दे। मैं सच कह रहा हूं यार, दिल से ये बात कह रहा हूं, काश मैं अपनी जिंदगी में तेरी अहमियत को समझ पाता, मेरी परेशानियों को समझने वाला सिर्फ एक तू ही है। मैन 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 यार, getting a friend like you is a matter of luck. Uh, may, may, may the Almighty give everyone a friend like you. I'm telling the truth, man. I'm saying this from my heart, from the bottom of my heart. I wish I could explain your importance in my life. You are the only one who understands my problem, who understands, understands my heart. मेरे मन की बात समझता है। अगला, मेरे मामा जब भी मेरे घर आते हैं, तारीफ अब मामा की हो रही, वहां दोस्त की हो गई, वो मेरे लिए कुछ ना कुछ जरूर लाते हैं। उनके जैसे लोग आजकल कहाँ मिलते हैं। उनकी सबसे अच्छी बात यह कि वो सिर्फ मेरी ही नहीं सभी लोगों की परवाह करते हैं। और वाकई ऐसे लोग तो रेयर होते हैं भाई, वो सच में हमारी फैमिली के लिए एक वरदान की तरह है। Whenever my maternal uncle, मामा को बोलते हैं maternal uncle, comes to my house, he always brings something for me. Where do you find the people like him nowadays? The best thing about him is that he cares not just for me, but for everyone. He's truly a blessing to a family और boon to a family. Boon बोलते हैं वरदान को। एक चीज मैं आपको बताऊं कि ये जो सेंटेंसेस आपको यहाँ पर मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए, आपने यहाँ पर देखा कि मैं english भी बोल रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, लेकिन आपको करना क्या है कि इस पीडीएफ फाइल को अपने सामने रखना है, अपने दोस्त को, फैमिली मेंबर को, फ्रेंड को, अपने हस्बैंड को, वाइफ को, कॉलीग को, जो भी है आपके, उनको ये फाइल पकड़ा देनी है, मोबाइल हाथ में देना और उनको बोलना है कि आप हिंदी बोलो, इसकी english मैं बोलता हूँ। तो एक एक बंदा बोलेगा मेरे मामा जब भी मेरे घर आते हैं, सामने वाला बंदा english बोलेगा। Whenever my mama comes to my house or my maternal uncle comes to my house, मेरे लिए कुछ ना कुछ जरूर लाते हैं। He brings at least something to for me या समथिंग फॉर मी। उनके जैसे लोग आजकल कहाँ मिलते हैं? People like they people like him are rare nowadays, ऐसे बोल सकते हैं। या where do you find the people like him nowadays. देखो कहने का तरीका अलग अलग है, आप जैसे चाहो, जरूरी नहीं कि एक सेंटेंस को आप एक ही तरीके से ट्रांसलेट कर सकते हैं, कहने के अलग अलग अंदाज होते हैं। आगे चलो, सेट नंबर थ्री है, आप जो भी पढ़ाते हैं एक टीचर के लिए बात है, वो अच्छी तरह समझ आता है। अब टीचर की तारीफ कोई बंदा कर रहा है, आप जो भी पढ़ाते हैं वो अच्छी तरह समझ आ जाता है। सिर्फ मैं ही नहीं, यहाँ इस क्लास में मौजूद सारे बच्चे इस बात से सहमत हैं कि आपसे अच्छी अंग्रेजी हमें और कोई नहीं पढ़ा सकता। आप जैसा शिक्षक मिलना बहुत मुश्किल है। english में बंदा कैसे बोलेगा? Whatever you teach is well understood. Not only me, all the students present here in this class agree that no one else can teach, teach us English better than you. It's very difficult to find a teacher like you. ठीक है, ये इस वे में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखो अंग्रेजी बोलना ये कमाल नहीं है, बुलवाना कमाल है।
और मेरा सारा एफर्ट इस बात का रहता है कि मैं आसान से आसान तर आपको पढ़ाता रहूँ। वो एक शेर मैंने कहीं पढ़ा था, है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब ठहरती है देखिए जाकर नजर कहाँ। जुस्तजू तलाश को बोलते हैं और आ, वो आ, खूब से खूब तर मतलब अच्छा से अच्छा, ठीक है। तो मैं इस कोशिश में रहता हूं कि है जुस्तजू के आसान से है आसान तर कहाँ, अब ठहरती है देखिए जाकर नजर कहाँ। मेरा पूरा एफर्ट इस बात पे रहता है कि मैं आपके लिए लेक्चर्स को, english को आसान से आसान बना के लाऊं, उसी कोशिश में लगा रहता हूं मैं। अगर आपको शौक है रील्स देखने का तो मैंने वन मिनट english भी इंट्रोड्यूस किया है। Lingow का, Lingow शॉर्ट्स के नाम से एक चैनल होगा, उसमें मेरी वन मिनट की english आती है। आ, रोज एक वीडियो अपलोड होती है, आप देखेंगे बड़ा एंजॉय करेंगे आप, एक एक वीडियो उसकी बिल्कुल उठा लेने वाली है। एंगर बोले तो गुस्सा, क्या यार ये ये क्या कर दिया तुमने? मैंने तुमसे कहा था कि इन सारी किताबों को अल्फाबेट के हिसाब से बुक शेल्फ पर लगा देना, मगर तुमने ये कैसे लगा दिया? अभी के अभी इनको वापस से सही से लगाओ, मतलब put them in order, apple pie order. ये भी देखो, जैसे मैंने वो कहा था ना, सच को सच बोलना, झूठ को झूठ बोलना, तो इसको बोलते हैं to call a spade a spade, A A S P A D spade. In the same way किताबों को ठीक ढंग से लगा देना, तो प्रॉपर तरीके से रखने के लिए भी अंग्रेजी में मैं आपको एक इडियम बता रहा हूं, एप्पल पाई ऑर्डर होता है, to keep the books in apple pie order. लेकिन जरूरी नहीं हमें बोलना है ना, क्या जरूरी, वो नहीं आ रहा हो तो सब्सटीट्यूशन से काम चलाएंगे हम, जो लिखा है यहाँ पे इसी का यूज करो ना, प्रॉपरली रख दो, काम चल जाएगा। क्या यार ये क्या कर दिया तुमने? What man, what have you done? I told you to put all these books on the book shelf alphabetically, but how have you put them? Put them back properly right now, या put them in apple pie order right now. तो आप एप्पल पाई ऑर्डर नहीं बोले, आप प्रॉपरली राइट now चलेगा। अगला सेट नंबर टू है, कैसे गैर जिम्मेदार बच्चे हो तुम। एक टीचर एक बच्चे को डांट रहा है, एक भी चैप्टर का सवाल जवाब पूरा नहीं लिखा है तुमने अपनी कॉपी में, एग्जाम तुम्हारे सर पे, क्या लिखोगे तुम एग्जाम में? खुद के मार्क्स की कोई परवाह नहीं है तुम्हें, शर्म आती है मुझे तुम्हें अपना शागिर्द कहते हुए। एक टीचर अपने गुस्से को इस वे में एक्सप्रेस करेगा, कैसे बोलेगा वो? What an irresponsible child you are, what you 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 have not written the question and answer of even a single chapter in your copy. The exam is upon your hand, your head. The exam is upon your head की जगह पे आप ये भी बोल सकते हो, the exam is at hand right now. Sir पे होना मतलब नजदीक होना, at hand उसके लिए यूज होता है। इडियम्स एंड फ्रेज का बहुत बड़ा रोल है, जितना याद करो उतना बढ़िया है, उतनी english स्मार्ट होगी आपकी। What will you write in the exam? You don't care about your own marks. I'm ashamed to call you my disciple. Disciple student को बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सेट की।
तुम्हारा दिमाग सही जगह पर है या नहीं? ब्रेक जैसी चीज नहीं क्या तुम्हारी गाड़ी में? अगर मैं हटता नहीं तो सीधे मेरे ऊपर तुम अपनी गाड़ी चढ़ा देते। किसने दिया तुम्हें गाड़ी चलाने का लाइसेंस? आंखें और दिमाग दोनों खोलकर गाड़ी चलाया करो। ये कोई बंदी है जो डांट रही है सामने वाले को? वैसे जनरली लड़के तो लड़कियों को नहीं डांटते, लड़कियां ही डांटती हैं। Is your mind in order or not? अब देखो, माइंड इन ऑर्डर मतलब दिमाग ठीक जगह पे होना। Is there no such thing a break? Is there no such thing a brake in your car? If I wouldn't have moved, you'd have rammed me by your car. Uh, you have rammed your vehicle, vehicle directly upon me. मतलब सीधा मुझ पे चढ़ा दिया होता। Who gave you the license to drive? Drive with both your eyes and mind open. अगला, तो आपकी जो क्लास थी ना वो यही था, DPA, defence, praise and anger. आप यकीन करें कि ये चीजें आपको दूसरी जगह मिलने वाली नहीं है, सिर्फ और सिर्फ डायमंड स्पीकिंग कोर्स में मिलेगा। यकीन करें ये आपको डायमंड बना देगा। ये एक ऐसा कोर्स है, diamond course will make you diamond. Now it's upon you, अभी आप पे है कि आप डिसाइड करें। आप यहां पर सिर्फ डिफेंस, प्रेज, एंगर देख रहे हैं, ऐसे 15-20 टाइप की ची-, मतलब, अ, वो चीजें हैं। आपको अगर अपना एंगर शो करना है, डिफेंस करना है, प्रेज शो करना है, ट्रूथ बोलना है, लाई बोल, मतलब, अ, ब-, क्या बो-, किस की बहुत सारे एक्सप्रेशंस हैं, सैड एक्सप्रेशंस, हैप्पी एक्सप्रेशंस, है ना, अ, ब-, फियर, एंगर, लव, बहुत सारी चीजें आपको अगर एक्सप्रेस करना है और, अ, कुछ, अ, 3 टू 5 लाइन अप्रोच रखनी है अगर इसके अंदर, मैंने इसका नाम दिया है बेसिकली 3 टू 5 लाइंस अप्रोच, यानी अंग्रेजी का 3 से 5 लाइन बोलने के लिए, मतलब उसके लिए आपको एक चीज पकड़ा देना, थमा देना, एक एक्सरसाइज कि आपके पास अगर Partner नहीं भी है तो आप प्रैक्टिस करें, बिल्कुल ये वही चीज है। 4 महीने का कोर्स है, इन नंबर्स पे कॉल करके। और हाँ, Lingow का, Lingow हमारा आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, इंस्टा पे मिल जाएगा, फेसबुक पे भी मिल जाएगा। रोज नए नए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए आप वहां पर पहुंचिए, इसको फॉलो करिए। Love you all, have a great night, see you tomorrow. अगली फिर किसी स्पेशल वीडियो के साथ मिलते हैं। और शॉर्ट्स के लिए आज एक शॉर्ट्स भी अपलोड हुआ है, आप जाके Lingow शॉर्ट्स पे देखें। रोजाना 1 मिनट की वो वीडियो, 15 मिनट की ये वीडियो और डायमंड स्पीकिंग कोर्स। आपको वो कोर्स जो बना देगा ना वो मैं बयान नहीं कर सकता। I can't express that what that course will make difference in your personality. Really, you will be turned into a diamond after joining that course. Damn sure. Love you all. Have a great night. Keep learning. Keep rocking.